विजियो में पेकेना, नॉट्वरी हाप्पी दूट अभी डाउम्लोड करें ताक आप पार करके जाते हैं, तो दुश्मन को उसकी हद बता कर आते हैं ये वो हैं जो सबसे उन्चे युद्ध क्षेत्र में भरते हैं उडान ये वो हैं जो कायम रखते हैं तिरंगे की शान भारतियव वायू सेना, दुनिया के असंभव से असंभव मिशिन को संभव करते हुए नित नहीं उचाई, नित नहीं उडाई आज हम भारतियव वायू सेना की ऐसी अनूठी तस्वीर आपको दिखाएंगे जो उपकरणों के आगे इंसानों की कहानी संभर्ष को छोटा करते हौसलों की कहानी विजय की कहानी है, विश्वास की कहानी दुनिया भर की वायू शक्ती को आखने के कई पैमाने होते इन में विमानू की संख्या, इस्तिमाल की जाने वाली तक्नी विमानू के प्रकार के आधार पर रंकिंग की जाती है लेकिन मशीनों और मानव के अधुत ताल्मेल की तस्वीर बनाती भार्दिय वायू सेना सफश्ट तौर पर सर्वश्ष्ट कही जा सकती साल के हिसाब से ये जो हलिकॉप्टर हैं वो काफी पुराने हैं लेकिन थारत की परिस्थितियों को देखते हुए, जो बोहुत ज्यादा जरूरी हो जाते हैं यही पी समझिए कि जो पाइलोट से में उड़ाते हैं, उसका dorm खहिने पर हो एक हर की ख़ती लांग शर सकते हैं पूची पहाड़िया, आपदा की स्थिति, ना उडान के अनुकूल मौसम, ना लैंड करने लाइक जगे लेकिन देश की पुकार पर हर मुश्किल से लोहा लेते हैं हमारे वायू भी है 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 हेलिकॉरी पॉल टर्पेवल पहल अपने मिशिं के लिएफ लो कि एक साभी तुर्अ कि अपने नागे। से एक्राफ्ट की कैविलिटी के हिसाब चे उसका एक्जीक्वेशन करता है एक टांसपोर्ट पालेट की मुख्य जिम्मेदारिया है एर टांसपोर अपरेशन्स, अपरेशनल लोजिस्टिक्स, एर मोबिलिटी और स्पेशल मिशन्स जैसे हम करते हैं और यह सब मिशन्स हम सिफ अपने देश में निह अपने फ्रेंडी निशन्स के लिए हैं I'm very proud to be where I am It's a privilege to wear this uniform every day और जब आप जहाज के अंदर घुषते हैं और आप टेक-उफ करते हैं तो आपके दुनिया बदल जाती है 2013 में जब देव भूमी उत्तरा खंड त्रासिदी से त्राहित्रा ही करूठा था तब भारतिय बायू सेना ही देव दूत बन कर आई थी उस भयंकर तबाही के एक ही दिन के अंदर इंडियन एफोस ने ओपरेशन राहत की शुरुआत कर दी थी सड़ के सैलाब में बहचुकी थी हर और पानी ही पानी था आपदा के पैमाने को देखते हुए जल्द से जल्द बचाओ की आवश्रक्ता थी तब 48 घंटे के भीतर भारतिय बायू सेना के हेलिकॉप्टरों ने रहत काजी शुरू कर दिया थी कहने के लिए ये एक पीस टाइम ऑपरेशन था लेकिन इसकी योजना युद्ध की तरह की गई और किसी जंग की ही तरह इसे लड़ा गया उत्राखंट फ्लेश फ्लेट्स के दौरान धरासू एलजी एक्टिवेट करवाने की जिसमें इंडियन एफ फोर्स के हलिकॉप्टर्स आगे जा चुके थे बढ़ वहां तक पहुंचाने कोई रस्ता नहीं था फ्यूल पहुंचाने का क्योंकि सारी रोट्स टूट चुकी थी इसके बाद सीवन थर्टी को डिपलॉय किया गया था जिसमें सीवन थर्टी ने पूरा का पूरा जहाज फ्यूल से भरके वहां जाके आल्मोस जीरो विजिबिलिटी में लैंडिंग करी और फ्यूल फिर हेलिकॉप्टर्स को दिया इतने बड़े पैमाने पर इतनी दिनों तक इतनी बड़ी संख्या में लोगों की मदद नहीं की थी। 65 दिनों के अंतराल में भारतिय वायू सेना ने लगभग 3600 सौटी जोड़ाई, 23893 लोगों को रिस्क्यू किया और 863 टन भार उठाया कोई भी मिशन जो हेलिकॉप्टर को दिया जाता है वो बहुत यादा सेंसिटिव नेचर का होता है जैसे कहीं से कोई बार में कोई आदमी फसा उसको निकालने वाला या फिर और किसी जगा जहां पर फास्टेस्ट मीन में पहुंचना है जहां पर रोड वगारा नहीं है य हम फील करते हैं ततकालीम एचीफ में उस समय कहा था हमारे हेलिकॉप्टर के रोटर तब तक घुमना बन नहीं करेंगे जब तक आप मेंसे हर एक को हम बचा कर नहीं ले आते उम्मीद मत छोड़िये इस पूरे ओपरेशन के दौरान कई ऐसे मौके आए जब दूसरों की जान बचाने में खुद की जान जाने का भी खत्रा था लेकिन एक पल को ना इनका होसला डिगा ना इनके हेलिकॉप्टर रुखे इस दी मोटिवेशन होता है वो हमारे में भरपूर होता है हमारे टेरिन्क ऐसी होती है कि कोई भी सिचुछिन हो कोई भी कठनाई हो उसका डटकी मुकाबला कीजिए और जो भी देश को required है उसो फूर्फिल केजिए यही काम करने के लिए आया है और यही करने का मौका मिल और एक बहुत ही बड़े स्केल पर मिल रहा है तो उससे ज़्यादा खुशी की बात और कोई नहीं होगी है दाइत्व का ऐसा ही निर्वहन जम्मू कश्मीर की बाढ़ के दौरान भी दिखा था जब तुर्गम पहाड़ियों में लोगों के बचाओ के लिए भारतिय वायू सेना ने दिन रात एक कर दिया था पर हेलिकॉप्टर पाइलेट्स का काम केवल राहत में नहीं है दुश्मनों की आपत में भी है किसी भी ऑपरेशन की सफलता के लिए यह आवश्यक है कि सेना की हर अंग एक साथ मिलकर काम करें इसलिए भारतिय सेना की जवान चाहे युद्ध के क्शेत्र में या फिर किसी आंटी टरर ऑपरेशन में अगर उन्हें दुश्मन के क्शेत्र में जाना हो तो उन्हें वहां तक अपनी जान को जोखिम में डालकर पहुंचाने वाले वायू सेना के चौपर फाइलिट्स ही होते हैं और ये उनकी तमाम जिम्मेदारियों में सिर्फ एक है पूरी हमले के बदले में भारत की सर्जिकल स्ट्राइक के दौरान भी सेना के कमांडोस को सरहत पार पहुचाने में भारती अबायू सेना का रोल निरनायक था अब इन परिस्थितियों में एक पाइलिट की खुबियों को समझे रेडार की पकड में आने से बचने के लिए नाप ओफ दी अर्थ यानि जमीन से बहुत ही कम उचाई पर उडान भरी जाती है यह कोई आसान काम नहीं है आसभ देखान विए जाए रहे है तो यह पी खुबिश्स्याद से प्रिस्थित प्रिस्थित के लिए भी फिर्ट्री लिए यह को आपको नाविगेट करना होता है दूसरे देश की सरहद के भीतर सेना को दाखिल करना तकनीकी भाषा में टूप इंसर्शन कहा जाता है निश्चित जगे पर पहुँच कर पाइलेट को अपनी सूज बूज से ये तै करना होता है कि किस जगे पर वो सेनिकों को उतार रहे हैं वहाँ कोई घात लगा कर तो नहीं बैठा ताकि नीचे उतरते सेनिक कहीं दुश्मन की गोलियों का शिकार न हो जाए आप एक ऐसे टरेन में फ्लाइ कर रहे हैं जिसमें आपने कभी पहले फ्लाइ नहीं किया है दुश्मन के अलाके में आपको जाने का सिफ एक मौका मिलेगा और उसमें आप चूक नहीं कर सकते तो उसके लिए पाइलेट्स ओवर दे यह बहुत अपनी ट्रेनिंग करते हैं उनकी जब नविगेशन की सौटी लगती है वो असी बात की प्रैक्टिस होती है कि जब आपको ऐसा एक मौका मिले तो उसमें आप फेल ना हो क्योंकि हो सकता है उसमें जीपिएस जो एक एसे आपके पास पीस टाइम में रहती है वो लड़ाई के समें लड़ाइं के दौर तीसरी चुनोती होती है एक जगे पर होवर करना यानि एक जगे पर स्थिर होकर हवा में एक समान उचाई पर उड़ान भरना ताकि जो ट्रूप्स उतर रहें उन्हें नीचे जानने में न किसी तरे की कढ़नाई हो नहीं किसी प्रकार की चोड की आशनका यूतो में आटो होवर होता है पर हमारी वायू सेना में मशीन से बड़ा है मानव इसी कारण एक जगे पर स्थिर उड़ान के लिए पाइलिट खुद ही हेलिकॉप्टर को नियंत्रित करते हैं 20-30 मीटर के उचे पेड़ हैं तो यू हव तो होवर अटा हाइट हायर दिन दाट और अगर इसी तरह की ऑफ्रक्शन कम हाइट के हैं तो यू लाइक तो रिद्यूस दी होवर हाइट ताकि जो प्रूप्स हैं वो कम से कम समय लगाएं रस्यों के उपर जैसे मैं आपको बत तरह जब घने जंगलों में या दुर्गम इलाकों में मुटभेड चल रही होती है तब चौपर पाइलेट्स की भूमे का बहुत जरूरी होती है जरूरत पढ़ने पर अतिरिक सुरक्शा बलों को इस इलाके में पहुचाना बहुत कठिन और खतरनाक काम होता है क्योंकि ल हमारी रिक्वार्मेंट है देशवासियों को वह समय में हम जाके अपना टास्क पूरा गर सकते हैं इसी तरह अगर एंकाउंटर में कोई सुरक्शा करनी घायल हो जाता है तो दनादन गोलियों के बीच जल से जल उन्हें सुरक्शत निकालने की चुनोती होती है ताकि उनक होते हैं वेन दे रिक्वार इमिडेट मेडिकल अटेंशन जो फास्टेस में जहां पर एक हेलिकॉप्टर उतर सकता है और उनको इमिडेटली इवैक्वेट कर सकता है वाइधिंग सुव डाट गिवस्ट प्लेशन का एक और पहली होता है जब किसी ऑपरेशन के लिए सैनि हेलिकॉप्टर हुआ करके ट्रूप्स को इंसर्ट कर रहा था तो यूर ऑपरचुनिटीटीज तो शोओ थी स्किल्स आर प्रॉबली वंस इन लाइफ टाइम बट यहाव तो प्राक्टिस इट फॉर लाइफ टाइम एक ऐसी इमारत में सैनिकों को पहुंचाना जहां पहले कि इमारत में दाखिल होने से पहले किसी तरे की क्षटी न हो यह अपाची हेलिकॉप्टर है भारतिय वायू सेना का सबसे नया महमान एक अटाक हेलिकॉप्टर है भारतिय वायू सेना की क्षमता पूरी दुनिया में कई गुना इसके साथ बढ़ गई क्योंकि बहुत सारी चीज़े इसमें ऐसी है जो दुनिया में कही नहीं पाई जाती मसलrån ये कि जब ये हवा में उडान भरता है तो हवा से हवा में मार रखने करने की खशमता देता है अमेरिका में निर्मित अपाचे हेलिकॉप्टर दिन और रात में उडान भरने में सक्षम है हर तरह के मौसम के अनुकूल युद्ध की स्थिती में आचूब है और उडान के दौरान अगर दुश्मन का निशाना भी लग गया तो नुकसान जेलने की क्षमता भी है इसके नोज पर सेंसर लगा होता है जिससे टागेट पर निशाना साधा जा सकता है फाइट प्लेंज की तरह ये भी दुश्मन के क्षेत्र में आतंक निरोधी आक्शन में सक्षम है उपकरणों से बढ़कर ये हमारे पाइलेट की कुशलता है कि कठिन मोर्चों पर वो अपने दाइटनों को पूरा करते है दुनिया में कोई सेना ऐसी नहीं जिसकी ग्लेशियर पर तैनाती होती है जैसे भारतिय सेना के जवान वहां तैनात होते हैं, भारतिय वायू सेना की भी तैनाती वहाँ है सियाचिन पाइनियर्ज तीन दशक से अधिक समय से यहां उपरेक्ट कर रहें इसके तहट वो लगातार दुनिया के सबसे उंचे हेलिपाद्स पर लैंडिंग करते हैं सियाचन ग्लेशियर के उपर उडान भरते हैं ये खतरनाक मौसम वाला एक बहुत दुर्गा में लाका है 1987 में उपरेशन मेगदूद के बाद से सियाचन में हेलिकॉप्टर जीवन रेखा की तरह रहें एक बार सैनिक पावर्ड पोस्ट पर चले जाते हैं फिर उनका रसद हेलिकॉप्टरों द्वारा ही पहुँचाया जाता है और 18 से 22,000 पीट की उचाई पर उडान भरना कोई आसान काम नहीं है इतनी अधिक उचाई पर प्लाई करने के दौरान ऑक्सिजन की कमी रहती है रसद पहुचाने के लिए उन सटीक इलाकों का चैन करना होता है जहां पर पोस्ट हैं वरना वो खाई में गिरकर बरबाद हो सकते हैं साथ ही इन इलाकों में अगर कोई परवतारो ही फंस जाता है तो लगातार बर्फबारी और तेज हवाओं के बीच उन्हें बचाया भी जाता है अपने असंभव मिशिन्स के लिए सियाचिन पाइनियर्ज को अब तक 62 बहादुरी पुरुसकार से सम्मानित किया जा चुका है भारतिय वाई उसेना का ये वो विमान है जिसने पाकिस्तान को पराजय का पहला स्वाद चकाया था दरसल 1947 में आजादी के साथ ही पाकिस्तान ने अपने कबाईलियों को भेजा कश्मीर पर शड्यंत्र के तहट कबजा करने के लिए जब कश्मीर ने मदद की गुहार लगाई तब इसी डकोटा विमान में सवार करके भारतिय सेना के जवानों को श्रीनगर एपोर्ट पर उतारा गया था और वहां से जो पूरी कहानी है वो बदल जाती ये भारतिय वायू सेना के पहले गर्व की तस्वीर है ये हिंदुस्तान की पहली जीत की तस्वीर जैसे ही कश्मीर के राजा हरी सिंग ने राज्या रोहन के दस्तावेजों पर दस्तखत किये भारतिय वायू सेना का ये डकोटा विमान सेना के रणबाकुरों को लेकर पुडान भर चुका था कि इंडिबंडेंस के बाद इंडिया ने जो पहला वार लड़ा अपने पस ये डकोटा जो जहाज है इसने उसको काफी अच्छी तरह से सपोर्ट किया ये इसको इसका कॉंट्रूबिशन बहुत ही ज्यादा सराया गया था श्रीनगर डकोटा एक ट्रांसपोर्ट विमान था युद्ध के मैदान में जब सुरक्षा बलूं को जल्द से जल्द कहीं पहुँचाना होता है तो ट्रांसपोर्ट विमान कारगर होते हैं संघर्ष के इलाके से लोगों को बजा कर निकालने में भी इन्हीं की भूमिका होती है लेकिन आज ट्रांसपोर्ट विमानों की शक्लों सूरत बिल्कुल अलग है वायू सेना के ये जो ट्रांसपोर्ट विमान होते हैं उनकी अपनी बहुत बड़ी महत्ता होती है जो दिक्षेत्र में अगर सेनिकों को बड़ी तादाद में पहुंचाना हो तो उसमें कारगर लेकिन सबसे बड़ी चीज ये कि जिन देशों में कोई कढ़िनाई होती है लोगों को वहां से निकाल कर लाना होता है तो एरलिफ्ट यही करते हैं भार्तिय वायू सेना इकलोती वायू सेना है जो C-17 Globe Master 3, C-130J Super Hercules और 276 तीन सबसे बड़े ट्रांसपोर्ट एरक्राफ्ट का प्रयोग करती है और अलग-अलग परिस्थितियों में इनका पूर्ण प्रयोग होता है आई ये प्लीन अपने आप में एकदम खास है ये ओल वेदर केपिबल है और ये टाक्टिकल एरक्राफ्ट है जो इंडियन एरफोर्स के पास है और इसकी बहुत सारी केपिबल्टीज और ऑपरेशनल सेनेरियों में विच हम जिसको यूज कर सकते हैं इंडियर अल्टिटुट्ट जाते ही एर देंसिटीख कम हो जाता है तो एर क्रफॉफ को जो फिरेंजिन का परफॉर्मन से कम हो जाते हैं दरसल हर छोटे बड़े ऑपरेशन में लोजिस्टिक्स की आवशक्ता होती है। भारतिय वायू सेना की कार्गो फ्लीट की जिम्मेदारी है, निर्धार क्षेत्र तक सैनिक और उपकरणों की जल से जल पैनाती है। और इसके लिए वायू सेना के पाइलेट्स और इंजीनिय इतना कुछ कर रहे है। आर्मामेंट रोल के लिए जैसे कहीं जाना है, तो आर्मामेंट रोल के लिए त्यार होता है, हमिलेंस भर्षन के लिए त्यार होता है, नॉर्मल फ्लाइं के लिए त्यार होता है, नॉर्मल एक्टिविटी के लिए, तो अलग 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 ट संघर्ष की स्थिती में एतिहासिक तौर पर ट्रांस्पोर्ट विमानों का बड़ा किरदार रहा है 1970 की युद में जब पाकिस्तान के साथ पूर्वी और पश्चमी दोनों मोचों पर लड़ाई चल रही थी तब तेजी से टूप मुव्मेंट इन्ही की कारे कुशलता से संभव हुआ था वो राष्ट रक्षा का जज़वाही होता है जिससे लगातार एक के बाद एक युद्धिक्षेत्र में ये उड़ान भरते हैं 11 ख्लास में मैंने सबसे पहली बार यूनिफॉर्म वियर की थी आपने आपको मैंने महसूस किया उसके बाद मैंने दिमार्ग में एक देह तो पक्का था कि मुझे आगे जाकर यूनिफॉर्म ही पहननी है बस यही एक मोटिवेशन थी अधर पीरीड में वाड़ की जूनिफॉर्म गीरेशन न देख सभाव घरीन वोजी की अधरेशन बड़ती है यह मुझे अधरय डूनिफॉर्म इसमें जो जूनिफॉर्म और यह आड़ग तरा का एड़ूनिफॉर्म न रिपन्जॉर्म जो के हर दिन, हर पल मिलता है आग करने को मिलते हैं उसने मुझे सबसे जादे प्रेरेट किया फॉर ट्रांसपोर्ट पालेट इस नोट अल्ली अबॉट फ्लाइंग दी एक्राफ्ट इस अल्सो बाउट हाउ यू गो वेर यू गो अन्वाट यू दू 1987 में जब पडोसी देश श्रीलंका में ऑपरेशन पवन चल रहा था तब ट्रांसपोर्ट विमानों और हेलिकॉप्टरों ने लगभग 70,000 सौटी जोडाईं थी जब हम किसी ओपरेशनल मिशिन के लिए हमें मिलता है कि आप अभी इस के लिए प्लान कीजें तो लुकिंग एड़ट टरेन हम के टëरैन को अनलाईज करते हैं उसके बाद सौटी हम प्लाइन करते हैं क्या रूटिंग करेंगे किस हाइट पे हम फॉलो करेंगे और उसमानी दबदबा बनाय हुए थी एक तरफ पाइटर प्लेंस की कारवाई थी दूसरे तरफ जो 7,831 उराने थी उनमें लगभग तालीस प्रत्शत ट्रांसपोर्ट विमानुकी थी हमें मशीन के साथ साथ इसके साथ ओपरेट होने वाले लोगों के साथ भी बहुत लगा होता है फाइटर्स में जनरली सिंगल कॉक्पिट होते हैं अकेले फ्लाइ करते हैं इसमें चार क्रू मेंबर्स होते हैं चार क्रू मेंबर्स के साथ साथ आपके कारगों में भी तो उनके साथ में भी हमारा साथ में मिलके हम सारे operations करते हैं तो aircraft के साथ साथ जो लोग है इस जहाज में उसके साथ भी बहुत लगाव होता है यहाँ दो अंतरराश्ट्री operations का जिक्र बहुत ज़रूरी थी एक मॉल्डीक्स में चलाया गया operation cactus और दूसरा operation राहत का वो अध्याय जो यमन में चलाया गया था 2015 में मार्च के महीने के अंत में coalition Arab forces ने यमन में air strike शुरू कर दी वहां रह रहे 4000 भारतियों को फोरण निकालना आवश्यक था लेकिन air strike के मद्दे नजर evacuation की कोई भी कारवाई बहुत खतरनाक थी अलग-अलग संस्थाओं के संयुक्त operation में अकेले वायू सेना ने C-17 aircraft के जरिये कठिन परिस्थितियों में 11 उड़ाने भरी और 2096 लोगों को सुरक्षत वापस ले आए operation cactus 1988 में चलाया गया माल्डीव्स की सरकार ने अपने देश में घुसपैठियों से लड़ने के लिए भारत से सैन्य मदद की गुहार लगाई थी तब 3 नवंबर की रात भारतिय वायू सेना ने special operation की शुरुवात की और आगरा से पारा बटालियन के कमांडोज को लेकर नॉन स्टॉप दो हजार किलोमीटर की उडान भरी एक तरफ भारी भरतम रिमानू की गर्जना दूसरी तरफ मिराज 2000 की बेहग नीची उडान दम और दबदबे का ये एक ऐसा प्रदर्शन था जहां बगएर खून बहे संघर्ष का अंथ हो गया संघर्ष के ऐसे इलाकों में केवल पाइलिट नहीं बलकि वो तकनीकी स्टाफ भी महत्वपूर्ण होता है जिनके जिम्में इन विमानों का रख रखाओ होता है क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट वाले उन इलाकों में ये भी साथ जाते हैं कि अपरेशनल एंटेन्स तो हमेशा साथ चलता है ऑपरेशनल तभी सक्सेस्फुल होगा जब मेंटेनेंस परसन अपने पुले स्किल के साथ डिवोशन के साथ और एक जो उनके पास जो ट्रेनिंग पैटरन होता है उस पैटरन को ओन फिल्ड डिलीवर करें हमारे पास रिसोर्स बहुत लिमेटर रहते हैं मैं तो हम लिमेटर रिसोर्स लिमेटर में हम लिमेटर एक्विमेंट के साथ हम जहाज को त्यार करते हैं और हमारा जो भी मिशन रहता है या फिर जो भी रेश्क्यू मिशन रहता है या फिर जो भी को हेल्प करने हैं वह हम क इसलिए जिस तरह के operations होते हैं, जिस तरह के आवशक्ताएं होती हैं, बहुत सारगर, बहुत सखीक सावेश होते हैं. लेकिन उसके साथी उत्राही में को जूँद है, जो खात इले उड़ाते हैं, जो पाइलेटिंग में सवार होते हैं, उनकी भी सूजबूज, उनकी भी शक्ती बेमिसाल होती हैं. इन ट्रांस्पोर्ट विमानू के केरदार बहुत अलग-अलग होते हैं, लेकिन सबसे जरूरी होती है पाइलेटों की सूजबूज. इसमें समय का बहुत महत्व होता है, और साथ ही जरूरत के अनुसार कहीं पर भी लैंड करने की काभिलिया हैं. हर एक्राफ्ट की अपनी स्पेसिफिकेशन होती हैं, लेकिन इसकी खास बात यह है कि यह शॉर्ट रन्वेस पे, सेमी प्रिपेर्ड या अन्पेव रन्वेस पे भी लैंड कर सकता है. इस मशीन की सबसे खास बात यह है, कि जितना बड़ा इसका साइज है, जितना इसकी जादे लोड केरिंग कैफिसिटी है, या जिस तरह की इंडरेंस है, उसके साफ से इसको जो लैंड और टेक अफ करने के लिए, जो रन्वे की पट्टी चाहिए होती है, वो बहुत कम चा बनाया, 16,614 फीट की उंचाई पर इससे पहले C-130J ने कभी लैंड नहीं किया था, भारतिय वायू सेना के ऐसे असंभव कारनामों की कमी नहीं है, जितने भी हमने आज कल के HADR मिशिन्स देखे हैं, कहीं पर भी कोई विपत्ती आपदा आई हुई है, वहाँ से पैसेंजर्स के एवेक्वेशन के लिए लाज स्केल पे C-17 का यूज़ किया जा रहा है, दूसरे विश्वयुद्ध से लेकर आज तर, भारतिय वायू सेना के पराकरम के पिस्से एक दो नहीं, आज की तारीख में सयुक्त राष्ट के मिशिन में भी इंडियन एफोस का योगदान बड़ा है, हमीशा कहा गया कि भविश्य के युद्ध में वायू सेना की ज़रूरत पड़ेगी, बाला कोट जैसे ओपरेशन के बाद समझ ली जिए कि वो भविश्य आ चुका है, जाहे सेना का भारी भरकम साजो सामान पहुचाना हो, या फिर बड़ी संख्या में डूप्स को पहुचाना हो, ये चिनूख हेलिकॉप्टर्स हर जगे कारगर्स साबित होते हैं। भातिय वायू सेना के नवीनी करण के लिए एक तरफ राफैल जैसे घातक फाइटर बेड़े में शामिल किये गए हैं। तो आपाचे जैसे अटाक हेलिकॉप्टर हैं, जो युद्ध की स्थिती में आक्रमन मजबूत करेंगे। ऐसा ही किर्दार है चिनूग हेरिकॉप्टर्स का। दरसल वायू सेना में जितनी एहमियत इंसानों की हैं, उतनी ही एहमियत इन मशीनों की हैं। और दुनिया में अपनी शक्ति बढ़ाने के लिए बहतरीन उपकरण बहुत जरूरी। और उन उपकरणों से दोस्ती भी उतनी ही ज़रूरी है। इंडियन एरफोर्स का सबसे बड़ा कार्गो मिलिटरी टांस्पोर्ट एरकाफ्ट हैं। इसके साथ हमारी कई लाइफ जाती हैं। तो उसको हम काफी देखते हैं कि कहीं भी एक भी माइनस पॉइंट इनना उस पे गह जाए कि उसकी वज़े से जो भी टास्क के लिए जाने वाला है उस पे प्रॉब्लम्स आए। इंडियन एफ फोर्स एक ताकतवर फोर्स है। बेहत प्रोफेशनल और अलग-अलग मोर्चों पर खुद को साबित कर चुकी फोर्स। दूसरे देशों की वायू सेना से तुलना के चार पैमाने होते हैं। विमानों की संख्या, पाइलिट, हथियार और एर बेस। तक्नीकी पैमाने पर हम दुनिया में खुद को चौथे नंबर पर मान सकते हैं। लेकिन पाइलिट्स को पर्खें, तो हम से आगे कौन। अपने हर उपलब्धी के साथ ये अपने आधर्ष बाकी को सार्थक कहते हैं। जो कहता है नभम, स्प्रिशम, दीपतम। आज के लिए इतना ही। अभी मन्यू शर्मा और क्यामर परसंस योगेंदर सिंग, हितेश कुमार के साथ मुझे दीजिए इजाज़त बंदे मातरम।